हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप लोगों का मेरे YouTube channel natural health blog में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों, आज हम जिस पौधे के बारे में बात करने वाले हैं, इस पौधे को हर कोई जानता है और हर किसी के घर में ये पौधा पाया जाता है दोस्तों। दोस्तों, इस पौधे का नाम है तुलसी। ayurved तुलसी को एक जड़ी बूटी वाला पौधा मानता है। प्राचीन काल से ही तुलसी के ज़रिए कई सारी समस्याओं को दूर करने के लिए इस्तेमाल होता आ रहा है। साथ ही हिंदू धर्म में भी तुलसी के पौधे का काफ़ी धार्मिक महत्व है। इसकी पूजा की जाती है और साथ ही भारत में तुलसी विवाह भी संपन्न कराया जाता है। सेहत के लिहाज से तुलसी में कई सारे गुण पाए जाते हैं जो हमें कई सारी बीमारियों से छुटकारा दिला सकते हैं। तुलसी कई तरह की होती है। आमतौर पर जो हम इस्तेमाल करते हैं हरे पत्ते वाली, वो राम तुलसी होती है और दूसरी कृष्ण तुलसी। दोस्तों, सेहत के लिहाज से कृष्ण तुलसी काफ़ी फ़ायदेमंद मानी गई है। कृष्ण तुलसी मसाले और कड़वी, मुलायम, चिकनी, पचने में हल्की, शोषक और वात पित्त में लाभदायक होती है। ये cough, वायरल इन्फेक्शन, पित्ताशय की थैली, हृदय, एनीमिया और कुष्ठ जैसे कई रोगों में काफ़ी लाभकारी होती है। कृष्ण तुलसी में एंटीबैक्टीरियल और एंटी ट्यूबरक्लोसिस होती है। ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। इसके साथ ही गैस की समस्या को भी ख़त्म करती है दोस्तों। ट्यूमर नाशक, शरीर के विषैले पदार्थों को बाहर निकालने के साथ ही तनाव और सिरदर्द की समस्या को भी काफ़ी हद तक के कृष्ण तुलसी दूर करती है दोस्तों। कई बार बुखार कई दिनों तक उतरने का नाम ही नहीं लेता है, ऐसे में कृष्ण तुलसी आपके काम आ सकती है। बुखार को ठीक करने के लिए कृष्ण तुलसी का काढ़ा पीना काफ़ी लाभकारी होगा। इसके लिए आठ दस पत्तों को एक ग्लास पानी में डालकर उबाल लें। इसमें थोड़ा सा गुड़ भी मिला लें। पानी आधा हो जाने के बाद इसे छान कर पी जाए। दोस्तों, कृष्ण तुलसी के ज़रिए आप अपने स्टेमिना को भी मजबूत कर सकते हैं। नियमित रूप से इसका सेवन करने से इम्यूनिटी बढ़ती है, साथ ही मेटाबॉलिज्म को भी सही बनाए रखने में ये मदद करता है। ठंड के मौसम में होने वाले इन्फेक्शन से भी बचाती है ये कृष्ण तुलसी। दोस्तों, आँखों से जुड़ी समस्या किसी को भी हो सकती है। कहीं से आने पर प्रदूषण के चलते आँखों में पानी आना या फिर जलन होना, साथ ही कई लोगों को चश्मा भी लग जाता है। ऐसे में कृष्ण तुलसी आपके काफ़ी काम आ सकती है दोस्तों, क्योंकि नियमित रूप से अगर आप कृष्ण तुलसी के पत्तों का रस पानी में डालकर आँखों को धोते हैं तो इससे आपकी आँखों की रोशनी भी बढ़ती है।
कृष्ण तुलसी महिलाओं के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है दोस्तों। दरअसल कई महिलाओं को ल्यूकोरिया की परेशानी होती है, जिसमें आपको कृष्ण तुलसी का सेवन करना काफ़ी लाभकारी होगा। पीरियड्स में ब्लड ज़्यादा आने पर भी कृष्ण तुलसी को पीसकर पानी में मिलाकर पीने से लाभ मिलता है। आजकल छो, लोग छोटी छोटी परेशानियों को लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। इसके साथ ही ऑफिस का भी tension बहुत बना रहता है। इन सब का असर हमारे मानसिक स्वास्थ्य पर भी पड़ता है, जिसके चलते तनाव की समस्या शुरू हो जाती है। ऐसे में कृष्ण तुलसी का सेवन करके आप अपने tension और स्ट्रेस को भी दूर कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों, कृष्ण तुलसी मलेरिया बुखार, कॉलरा, उल्टी आना, कान दर्द, फेफड़े के रोग जैसी ब्रोंकाइटिस, asthama, डायबिटीज़, ल्यूकोडर्मा, दांत का दर्द, cough की समस्या के इलाज में भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। दोस्तों, श्याम तुलसी स्टेमिना बढ़ाने में सहायक होती है। ये तुलसी मेटाबॉलिज्म को सही बनाए रखती है और ठंडी के मौसम में होने वाले इन्फेक्शन और रोगों से सुरक्षा प्रदान करती है। दोस्तों, सर में डैंड्रफ की समस्या हो तो श्याम तुलसी या कृष्ण तुलसी की चटनी बनाकर बालों की जड़ों में लगाएं और आधे घंटे बाद धो लें। देखेंगे दोस्तों कि धीरे धीरे बालों से डैंड्रफ कम होने लगेगा। दोस्तों, यदि छोटे बच्चों के पेटों, पेट में कीड़े हो जाते हैं तो भी ये जो कृष्ण तुलसी है, इसके रस में सौंफ और पुदीने के पत्तों का रस मिलाकर पीने से पेट के कीड़े ख़त्म होने लगते हैं। दोस्तों, कृष्ण तुलसी की पत्तियां और अदरक पानी में गर्म करें, उबल जाने पर थोड़ा ठंडा हो जाने पर पिएं। चाहे तो गुड़ या शहद मिला ले या फिर सादा ही पी ले। इस चाय में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। यह चाय पीना पेट, आंत और सांस की नली से जुड़ी समस्याओं के लिए काफ़ी लाभकारी है। दोस्तों, कृष्ण तुलसी का काढ़ा खून साफ करता है, रक्त संचार भी सही रखता है और बढ़े हुए ब्लड प्रेशर से होने वाले तनाव को कम करता है। यह ब्लड प्रेशर सामान्य करता है और हृदय की धमनियों को सुरक्षित रखता है।